क्वेश्चन ये कर रहा है कि the ratio of the speed of motor boat to that of the current of water, यानी कि motorboat की स्पीड और धारा की स्पीड का रेशियो कितना है, इकतीस अनुपात छः है। motorboat जो है स्टार्ट करती है एक पॉइंट पर से डिस्टेंस कवर करना, जो कि चार घंटे दस मिनट लगते हैं, ठीक है। अगर आपको टाइम बताना है कि अगर उधर से आएगी तो उसे कितना समय लगेगा, ठीक है। अगर वो धारा की दिशा में जा रही है तो यहाँ पर क्या होता है, धारा का स्पीड यानी कि बोट का स्पीड प्लस करंट का स्पीड, दोनों को हम ऐड करते हैं। इनका रेशियो दे रखा है इकतीस छः, यानी कि ये स्पीड कितनी हो जाएगी डाउन स्ट्रीम में इनकी सैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे, अभी सैंतीस यूनिट आप मान लो यहाँ से। और टोटल टाइम कितना लग रहा है डिस्टेंस ट्रेवल करने में, चार घंटे दस मिनट। अगर मैं इसको चेंज करना चाहूँ तो चार सही चार सही दस बटे में साठ, यानी कि चार सही एक बटे में छः लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ पच्चीस बटे में छः घंटे। तो आपको स्पीड यहाँ पर दिया गया है और टाइम यहाँ पर दिया गया है, तो यहाँ से डिस्टेंस निकाल सकते हैं। Distance equals to speed into time होता है, सैंतीस गुना पच्चीस बटे छः, ये आपका डिस्टेंस आ गया। अगर मान लो बोट यहाँ से स्टार्ट हुआ है और यहाँ पर गया है तो यहाँ से भी यहाँ पर आएगा तो उससे डिस्टेंस तो सेम ही कवर करना है, पर स्पीड में फ़र्क हो जाएगा। कैसे, ये यहाँ पर जा रही थी तो धारा के दिशा में जा रहा था, लेकिन यहाँ पर आएगा तो धारा के अपोजिट डायरेक्शन में आएगा, तो स्पीड क्या होगी, माइनस होगी। कितना हो जाएगा आपका पच्चीस। तो हम यहाँ से कर सकते हैं कि उसे टाइम कितना लगेगा, ये तो आपका डिस्टेंस है, डिस्टेंस कितना है सैंतीस गुना पच्चीस बटे छः, ये आपका डिस्टेंस है, ठीक है। तो इसका इनका स्पीड कितना है पच्चीस है, तो बटे में कर देंगे यहाँ से पच्चीस। अब ये निकल कर आ जाएगा टाइम, यानी कि यहाँ से अगर यहाँ तक पहुँचने में उसे कितना समय लगा, तो पच्चीस से पच्चीस कैंसिल आउट हो जाएगा, सैंतीस बटे छः को हम लिख सकते हैं कि छः सही एक बटे में छः, और एक बटे छः को लिख सकते हैं दस मिनट, यानी कि छः घंटे दस मिनट का समय लगेगा भाई वापस आने में नाव को प्रारंभिक बिंदु पर।